हाँ जी बच्चा पार्टी, शुरू करें। मैं विपिन एक बार फिर आपके सामने आज लेकर आया हूँ लेक्चर नंबर 33 ऑन SmartRead वोकैब। आज के इस लेक्चर में हमेशा की तरह मैं डिस्कस करने वाला हूँ SmartRead ड्रिल नंबर 33 में जो पैसेज हमने आपके लिए पिक किया है उसके important words, idioms, phrasal verbs या फिर फ्रेजेस को। सो चलिए शुरू करते हैं without taking any more time with the very first word of the day which is reconcile. Reference क्या लिखा है रेकनसाइल का? The Hindu spiritual realm has for millennia been a world where contradictions can be reconciled. Okay, meaning uh, reconcile के मीनिंग से पहले realms यानी डोमेन, ये हम पहले किसी लेक्चर में डिस्कस कर चुके हैं, कोई फील्ड या डोमेन। एंड मिलेनिया, मिलेनियम का प्लूरल होता है, लाखों सालों से ये बात हो रही है यहाँ पे। कॉन्ट्रडिक्शंस क्या होते हैं? कॉन्ट्रडिक्शन कॉन्ट्रे कॉन्ट्रडिक्ट से आया है, कॉन्ट्रडिक्ट वर्ब होती है, इसका मतलब होता है कोई स्टेटमेंट कोई देता है तो उसके अगेंस्ट में कोई दूसरी बात कोई बोल दे, सो उसको बोलते हैं कॉन्ट्रडिक्शंस, विरोधाभासी बयान, विरोधाभासी स्टेटमेंट्स। सो कॉन्ट्रडिक्शंस यानी कि अलग अलग मत, दो जो मत है या दो स्टेटमेंट्स हैं, दोनों में विरोध है, अगेंस्ट है दोनों एक दूसरे के। सो यहाँ पे जो बात बोली जा रही है, अगर हम रेकनसाइल को समझना चाहें, रेकनसाइल का मीनिंग क्या होता है पहले पढ़ लेते हैं। Make one thing compatible with another, यानी किसी एक चीज़, किसी एक आइडिया को, किसी एक बिलीफ को दूसरी चीज़, आइडिया या बिलीफ के साथ कंपैटिबल बना दिया जाए, यानी दोनों के बीच में सामंजस्य बैठा दिया जाए, यानी दोनों के बीच में लड़ाई ना हो, तब हम बोलते हैं कि रेकनसाइल कर गए दोनों, दोनों ने रेकनसाइल कर लिया। दो दो पार्टीज हैं, दोनों में मतभेद है, डिस्प्यूट है, डिसएग्रीमेंट है, और दोनों ने जब हाथ मिला लिया तो हम बोलेंगे दे रेकनसाइल्ड और they have reconciled. I hope आपको समझ में आ गया हो। फॉर एग्जाम्पल ये जो इमेज देख रहे हैं आप, ये दो लोग हैं, दोनों ने हाथ मिला लिया, इसका मतलब इससे पहले दोनों के बीच में मतभेद था। अगर रेकनसाइल कर रहे हैं, it it implies कि इससे पहले इनके बीच में मतभेद था, डिसएग्रीमेंट था, और एक पॉजिटिव नोट पर डिस्कशन हुआ, उसके कारण ही uh, इन्होंने रेकनसाइल किया है। I hope आपको समझ में आया। और मैं बता रहा था आपको जो रेफरेंस दिया है उसी से हम इसको वर्ड को समझ सकते हैं। जो लिखा है यहाँ पे, the Hindu spiritual realm has for millennia been a world where contradictions can be reconciled. Hindu अध्यात्म की अगर बात करें, लाखों सालों से जो हिंदू अध्यात्म है वो क्या कहता है, या उसमें उसका जो उसकी जो स्पिरिट है वो क्या कहती है, कॉन्ट्रडिक्शंस can be reconciled, यानी कि अलग अलग मत हैं अलग अलग लोगों के, अलग अलग बिलीफ होते हुए भी साथ में रह के चल सकते हैं। कहाँ पे? हिंदू धर्म में, ऐसा यहाँ पे लिखा गया है। यानी अगर आप किसी पर्टिकुलर देव की पूजा करते हैं और कोई व्यक्ति दूसरे देव की पूजा करता है, it's okay, दोनों को ही हिंदू माना जाएगा या दोनों की ही धर्म में आस्था है ऐसा माना जाएगा। और आप नहीं भी करते पूजा पाठ तो भी आपको माना जाएगा, आपको सम्मिलित किया जाएगा। यानी कहीं पे भी ऐसा नहीं है कि नहीं आप ऐसा नहीं करते तो हम आपको बेदखल करते हैं या हम आपको हिंदू नहीं मानेंगे। सो, इस धर्म में यानी हिंदू धर्म में जो जो एक उसकी जो उसका जो कैरेक्टरिस्टिक है वो दर्शाया गया है, उसको प्रेजेंट किया गया है। Contradictions can be reconciled, यानी अलग अलग होने के बावजूद भी सामंजस्य है और साथ बढ़ सकते हैं। क्लियर है? चलिए अभी हमारे सामने है चार सेंटेंसेस, देखते हैं कौन सा सही कौन सा गलत। They had to reconcile their differences to work together effectively. उनको अपने अपने जो डिफरेंसेस थे उनको छोड़ के सामंजस्य बैठाना पड़ा, मेल मिलाप करना पड़ा आपस में इफेक्टिवली अगर उन्हें काम करना था तो। चलिए बिल्कुल सही है। He tried to reconcile his love for adventure with his need for stability, यानी कि उसने दो चीज़ें, एक तो उसका लव फॉर एडवेंचर यानी एडवेंचर के लिए जो प्यार था और जो स्टेबिलिटी की जो नीड थी, दोनों के बीच में सामंजस्य बिठाने की कोशिश कोशिश की। बिल्कुल सही है। He manage to reconcile her career with her family. Family की जो डिमांड्स थी और जो करियर की डिमांड्स थी, दोनों को साथ में मैनेज करने के लिए उसने प्रयास किया और रिकनसाइल कर भी लिया। बिल्कुल सही है। The weather forecast helped reconcile the temperatures over the week. इस सेंटेंस का कोई सेंस नहीं बन रहा है, absurd, absolutely absurd, illogical. So ये सेंटेंस गलत है। चलिए डिस्कस करते हैं सिनोनिम्स। हार्मोनाइज, सामंजस्य बैठाना, शांति बैठाना सब में। अकोमोडेट, शामिल कर लेना सबको, कोई इशू नहीं है किसी के साथ, किसी में मतभेद नहीं है, सबको हम अकोमोडेट कर सकते हैं। इंटीग्रेट यानी कि सम्मिलित करना, अपने में शामिल करना, इंटीग्रेट करना। एंटोनिम्स की बात करें तो कॉन्फ्लिक्ट, झगड़ा, अपोज, विरोध करना, डिसअग्री, मतभेद करना, मतभेद रखना या आ, कुछ अलग कहना किसी से, डिसएग्रीमेंट होना। चलिए I hope आपको समझ में आ गया हो। Next word is desecrate. Reference क्या लिखा है डेसिक्रेट का? A river that is so sacred can not be desecrated like this and by its own devotees. Devotees कौन होते हैं? भक्त। डिवोटीज भक्त। सेक्रेड पवित्र, ठीक, होली, पवित्र को बोलते हैं होली। Now desecrate का क्या मीनिंग है? Treat a sacred place और थिंग विद वायलेंट डिसरिस्पेक्ट या फिर वायलेट, यानी उसकी पवित्रता को, किसी पवित्र स्थल की पवित्रता को भंग करना, उसको बोलते हैं डेसिक्रेट। डेसिक्रेट, क्लियर। एक और वर्ड होता है ब्लास्फीम, हाँ, सो सिनोनिम के तौर पे आ सकता है। सो डेसिक्रेट यानी किसी धार्मिक स्थल, पवित्र स्थल की पवित्रता को भंग करना। अब ये देखिए एग्जाम्पल है, over 100 Ahmadi graves desecrated in Lahore. Lahore में अहमदी ग्रेव्स को ऐसे उन्होंने तोड़ दिया, ग्रेव्स को, कब्र को, जो वहाँ पे इस तरीके से बनी हुई होती हैं, पत्थर होता है ऊपर, सो तोड़ दिया, यानी डिसरेस्पेक्ट किया एक तरीके से। ऐसे ही मंदिर में जाके मान लीजिए मूर्ति तोड़ दी, या अगेन मस्जिद में आके कचरा फैला दिया, गिरजाघर में जाके कुछ कर दिया, गंदगी कर दी, तो ये सब क्या है, ये डेस्क्रेट करना है, अपवित्र करना। क्लियर? प्रोफेन एक और हमारे पास सिनोनिम है। चलिए अभी डिस्कस करते हैं sentences. The ancient temple was desecrated by vandals. Vandalism क्या होता है? अराजकता, लोगों ने वहां पे तोड़फोड़ मचाई, जो भी किया, गंदगी की। सो वैंडल्स के द्वारा एंशिएंट टेम्पल को डेसिक्रेट किया गया, पुराने मंदिर को, बिल्कुल सही है। They felt the sacred site had been desecrated by the construction project. हो सकता है ये सही, अभी आगे और पढ़ लेते हैं। The cake was desecrated with a cherry on top of it. अब ये सेंटेंस हमें मिल गया, बिल्कुल एब्सर्ड है, इसको हम हटा सकते हैं। The monument was desecrated with graffiti. Graffiti क्या होता है? मेनली इलीगल पेंटिंग, जो खास करके स्प्रे पेंटिंग होती है। आपने देखा होगा अगर आप कभी एन सी आर वगैरह में गए हो तो वहाँ पे अंडरपास जो होते हैं, फ्लाईओवर के नीचे जो अंडरपास बने होते हैं, उसमें स्प्रे पेंटिंग हो रही होती है, वहाँ पे कुछ लिख देते हैं लोग और वो लीगल नहीं होती। रात के अंधेरे में आए, बाइक पे स्प्रे लिया, स्प्रे पेंट लिया और कुछ भी लिख दिया किसी के भी लिए, आ, मतलब रैबल जो होते हैं या जिनका मन किया, सिनिक जो होते हैं, कुछ भी करके चले गए, भाग गए। सो ग्राफिटी, हाँ, ऐसी पेंटिंग जो स्प्रे पेंटिंग जनरली जो होती है उसको बोलते हैं और इलीगल होती है। सो ये सेंटेंस भी सही है। हम उस पर आ जाते हैं दोबारा से। They felt the sacred site had been desecrated by the construction project, यानी कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट जो चल रहा था वहाँ पे, उनको लगा कि जो सेक्रेड साइट है, पवित्र स्थल है, उसको कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट ने डेसिक्रेट किया है। सो ये सेंटेंस भी सही है, उनको लगा। क्लियर है? सिनोनिम्स प्रोफेन हमने अभी डिस्कस किया था, ब्लास्फीम मैंने बताया था आपको। ट्रीट विद डिसरिस्पेक्ट ये एक फ्रेज है जो कि बहुत ईजी है समझना। एंटोनिम्स की बात करें तो सैंक्टिफाई पवित्र करना, ऑनर सम्मान देना, ये इसके एंटोनिम्स के तौर पे कंसीडर किए जाएंगे। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट वर्ड पे, which is emanate. Reference क्या लिखा है एमेनेट का? The putrid stench emanating from the water would be unbearable. Unbearable जिसको सहा ना जाए, सहन ना कर पाए, उसको बोलते हैं अनबेरेबल। प्यूट्रिड रॉटन, सड़ी हुई, जब घर में कुछ खाने पीने की चीज़ें दो तीन दिन से रखी हो और कहीं कूड़ेदान में ही पड़ी हो, कूड़ेदान का कूड़ा अपने बाहर उसको डंप नहीं किया, और जब आप उसको ओपन करते हैं तो कितनी गंदी स्मेल आती है उसमें से, उसको हम बोलेंगे प्यूट्रिड। और स्टेंच गंध, बदबूदार, ठीक है। सो बदबू, प्यूट्रिड, रॉटन, सड़ी हुई, emanating from the water would be unbearable. समझ में आ रहा है मीनिंग? To issue और spread out from a source. हम बात कर रहे थे एमेनेट की। एमेनेट यानी कोई गंध या कुछ भी बाहर निकलना, बाहर की तरफ जाना, उसको बोलेंगे एमेनेट। टू इशू और स्प्रेड आउट, स्प्रेड आउट यानी फैलना बाहर, फ्रॉम अ सोर्स, किसी एक सोर्स से, उसके लिए हम बोलेंगे एमेनेट।
अब ये देखिए एग्जाम्पल्स है, कैंडल्स हैं ये, I believe, uh, fragrance वाली कैंडल्स हैं। जब ये ऐसे आप लाइट करेंगे इनको, uh, तो इसमें से अलग-अलग खुशबू निकलेंगी और वो वातावरण में एमिनेट हो जाएंगी, एनवायरनमेंट में एमिनेट हो जाएंगे। I hope आपको समझ में आया हो फिजिकल कॉन्टेक्स्ट में मीनिंग। अभी बात करते हैं हम सेंटेंसेस की, देखते हैं कौन सा सही कौन सा गलत। A sense of calm emanated from her during the meditation session. अब कोई मेडिटेशन कर रहा है, अ, बंदी है यहाँ पे, सो उसको कोई देखे तो उसके जो, अ, बेसिकली जो ऑरा है वो क्या एमिनेट कर रहा है, सेंस ऑफ काम, शांति। किसी को देखें आप ऐसे इस तरीके से ध्यान में तो वो क्या एमिनेट करता है, शांति। हाँ, the heat emanated from the fireplace warming the room. Fireplace जो है उसमें से धीरे धीरे गर्मी निकल रही है और वो क्या कर रही है, रूम को वार्म कर रही है। सो ये सेंटेंस भी सही है। The radio waves emanated from the broadcasting tower. Broadcasting tower में से क्या एमिनेट हो रही है, रेडियो वेव्स एमिनेट हो रही है, बिल्कुल सही है। His anger emanated as the, uh, as he quietly read the newspaper. Anger निकला जैस जब उसने आस, मतलब शांति से न्यूज़पेपर पढ़ा, ये बिल्कुल ऑपोजिट मीनिंग है। सेंटेंस इनकरेक्ट है, कॉन्टेक्चुअली इनकरेक्ट। चलिए डिस्कस करते हैं सिनोनिम्स। एमिट बाहर निकलना, एक्ज्यूड अगेन बाहर निकलना, रेडिएट ये भी बाहर निकलना, रे वेव्स जो होती हैं वो रेडिएट करती हैं। एक्ज्यूड, एक्ज्यूड एक्स लगा है यानी बाहर का सेंस आ रहा है, यहाँ प्रीफिक्स से यानी कि रूट वर्ड से आपको समझ में आ रहा है एक्स यानी बाहर। एक्ज्यूडस, कश्मीर में हिंदू जो कश्मीरी पंडित थे, आ, वो आ, जब वहाँ पे आ, जो अलगाववादी थे उन्होंने जो अनाउंसमेंट किया कि आपको यहाँ से निकलना होगा नहीं तो हम मार देंगे आपको, तो बहुत संख्या में जब बाहर निकले एक्सोडस हुआ था वहाँ पे, वो उसमें भी एक्स वर्ड है, एक्सक्लूड में भी एक्स वर्ड है, यहाँ पे एक्ज्यूड बाहर निकलना। सो ये सब जो सेंस निकलता है ई एक्स का यानी बाहर का। अब हम बात करते हैं एंटोनिम्स की। एब्जॉर्ब सोखना, विदहोल्ड रोकना, सो ये एंटोनिम्स के तौर पे कंसिडर किए जाएंगे एमिनेट के। Next word is sublime. Reference के लिखा है सबलाइम का, the fifth, sorry fifth नहीं फिल्थ है, फिल्थ गंदगी again. The filth of the sensory world assaults, हमला करना, the mind, okay, so that any refined encounter with the sublime is crushed beneath the miseries of the material world. Okay, बड़ा अच्छा सेंटेंस है। अभी मैं एक्सप्लेन नहीं करूंगा, पैसेज का मज़ा ख़राब हो जाएगा, फिर कॉम्प्रिहेंशन यहीं पे आसान हो जाएगा, तो इसीलिए मैं ज़्यादा इसको एक्सप्लेन नहीं करना चाहता, बट बहुत बेहतरीन सेंटेंस लिखा हुआ है। Meaning of such excellence, grandeur और beauty as to inspire great admiration और ऑ, यानी इतना बेहतरीन कि मुंह से आपके वाह निकल जाए। ऑ, ऑ, ऑसम, हाँ?
ऑसम यानी बेहतरीन, एडमिरेशन निकल जाए। सो हम ऐसे, ऐसा कोई दृश्य, ऐसा कोई एक्सपीरियंस आप अगर लेते हैं उसको हम बोलते हैं सबलाइम। कैसा एक्सपीरियंस था? सबलाइम, फिजिकल कॉन्टेक्स्ट में। अब ये देखिए वाटरफॉल, अगर आपकी प्रेजेंस हो यहाँ पे, अब जब एक ट्रैवलर की तरह इसको अगर आप देखें, एक्सपीरियंस करें, तो आपके मुंह से क्या निकलेगा? ज़बरदस्त, वाह, मज़ा आ गया देख के। इसी तरीके का व्यू यहाँ पे मिलेगा। आप रियल में जब प्रेजेंट हो यहाँ पे तो आपको देख के अलग ही अनुभव होगा और वो सबलाइम अनुभव होगा आपका, सबलाइम एक्सपीरियंस, ठीक है, ज़बरदस्त, शानदार। The view from the mountain top was absolutely sublime, definitely होगा, it must be. हाँ, Her performance was sublime, leading to a standing ovation from the audience. लोगों की जो परफॉर्मेंस होती है, खास करके जो बहुत बेहतरीन कलाकार होते हैं, लता जी की लाइव सिंगिंग किसी ने देखी हो और आपके पेरेंट्स में से किसी ने देखी हो, अरिजीत सिंह को किसी ने लाइव सुना हो, सोनू निगम को किसी ने लाइव सुना हो या परफॉर्म करते हुए देखा हो, तो जब वो आप देखें, एक्सपीरियंस करें, तो वो कैसा होगा? सबलाइम, अलग ही लेवल पे ले जाता है। सो, यहाँ पे सेंटेंस लिखा है, her performance was sublime leading to a standing ovation from the audience. बिल्कुल सही है, स्टैंडिंग ओवेशन मिला, सबने खड़े होकर तालियां बजाई। The poet's words words were sublime capturing the beauty of nature. जो कवि के जो शब्द थे वो इतने शानदार थे, इतने सबलाइम थे, पूरी नेचर की जो ब्यूटी थी वो कैप्चर किए हुए थे। बिल्कुल सही है। The paintings sublime colours created a sense of tranquillity. Tranquillity यानी अगेन आपको ट्रांस मिलेगा, शांति मिलेगा। हाँ, क्या पेंटिंग्स सबलाइम कलर्स यानी अलग ही दुनिया में ले गया। सो ये भी सही है, I believe एक दो तीन चार सब सही है, यानी कि ऑल आर करेक्ट, कोई एरर नहीं है। चलिए अब बढ़ते हैं हम सिनोनिम्स एंड एंटोनिम्स वाले पार्ट पे। मैजेस्टिक, शानदार, जादूगर ने कुछ किया हो, मैजेस्टिक मैजिशियन से आया है। मैग्निफिसेंट, ज़बरदस्त, शानदार, अद्भुत। इसके ऑपोजिट्स की अगर हम बात करें तो मंडेन यानी साधारण, नॉर्मल, ऑर्डिनरी, नॉर्मल, कुछ भी उसमें ऐसा नहीं है जिसको आप शानदार बोलें, मंडेन, मंडेन परफॉर्मेंस, ठीक है। अब नेक्स्ट वर्ड है हमारे सामने इटर्नल। रेफरेंस क्या लिखा है इटर्नल का? Some drops reach a person taking a holy dip. Holy यानी पवित्र, डिप यानी कि डुबकी, holy dip in the Ganga and chanting verses. Verses हम पढ़ चुके हैं, हमने डिस्कस किया है, कविता को बोलते हैं। चांटिंग यानी उच्चारण करना, for the eternal peace of ancestors. Ancestors कौन होते हैं? हमारे पुराने पैतृक, एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी, पैतृक प्रॉपर्टी, एंसेस्टर्स हमारे पुरखे, हिंदी में वर्ड होता है पुरखे। मीनिंग किसका मीनिंग? इटर्नल का मीनिंग लास्टिंग और एग्जिस्टिंग फॉर एवर, यानी कि हमेशा बने रहने वाला, शाश्वत। एक हिंदी में वर्ड होता है शाश्वत, जो हमेशा बना रहे, अमर। क्लियर है? सो इटर्नल, लास्टिंग और existing for ever without end, इससे आसानी से समझ में आ जाएगा आपको, जिसका कभी अंत ना हो, इटर्नल। डिस्कस करते हैं इसको। अब ये देखिए, ये बेसिकली जब कैसेट्स एंड सीडीज आती थी ना, उस समय ये आशा जी का कोई एल्बम आया था और यहाँ पे टाइटल लिखा हुआ था इटर्नल आशा। यहाँ पे ऐसे ऐड आते थे, ये बीच बीच में जो नहीं म्यूज़िक जो हमारे चैनल्स हैं उनमें एड्स चलते रहते थे कि ये नया एल्बम आने वाला है, तो इस तरीके से आता था। तो मेरे को जब I believe I was in eleventh और ट्वेल्थ स्टैंडर्ड, तो मेरे को हर समय से क्यूरियोसिटी ये रहती थी कि यार ये वर्ड है तो उसका मीनिंग क्या है, देख लेते हैं एक बार। सो उस समय मैंने चेक किया था इटर्नल, और Uh, मेरे को समझ में नहीं आया था क्योंकि मेरे पास जो डिक्शनरी थी इंग्लिश टू इंग्लिश वाली थी, ऑक्सफोर्ड वाली, तो मैंने अपनी सिस्टर से पूछा था, तो उन्होंने मुझे शाश्वत वर्ड पहली बार एक्सप्लेन किया था अच्छे से। शाश्वत यानी कि जो हमेशा बना रहे, हाँ, इटर्नल आशा, आशा जी की कॉन्टेक्स्ट में यानी इतनी बेहतरीन सिंगर है, इनके सॉन्ग्स हमेशा हमारे साथ बने रहेंगे, इटर्नल आशा। यही बात आप लता जी के लिए भी बोल सकते हैं, रफ़ी साहब के लिए बोल सकते हैं, किशोर कुमार जी के लिए भी बोल सकते हैं। सब कौन कैसे हैं, इटर्नल है, इनके सॉन्ग्स इटर्नल हैं। Examples, the poet wrote about the eternal beauty of nature, बिल्कुल सही है। He believed in eternal life after death, उसका मानना है कि डेथ के बाद भी ज़िंदगी है, इटर्नल लाइफ है, यानी चलती ही रहती है, बिल्कुल सही है। The landscape was eternal changing with the season, अगर कोई चेंज हो रहा है तो वो इटर्नल कैसे हो सकता है, contextually incorrect. True love is something eternal, it remains unchanged through every trial. कितने भी कष्ट आ जाएं, कितने भी कसौटियाँ आ जाएं, ट्रायल कसौटी, पर सच्चा प्यार बना रहता है, बिल्कुल सही है। चलिए I hope आपको समझ में आ गया। Eternal synonyms everlasting, immortal, man is mortal, मनुष्य नश्वर होता है और आत्मा कैसी होती है, शाश्वत होती है, इमॉर्टल। मैन is mortal, उसका ऑपोजिट इमॉर्टल, ठीक है। परपेचुअल, जो बना रहे, परपेचुएट करना, बने रहना, परपेचुअल एडजेक्टिव बन गया, सो उसका मतलब है जो बना रहे। टेम्पररी, थोड़े समय का, फाइनाइट अगेन जिसकी लिमिट है, इनफाइनाइट जिसकी लिमिट नहीं है। चलिए next word is edifice. Reference के लिखा है, surely this can not be the edifice that has come up on the foundations of Hinduism. Okay, meaning a complex system of beliefs. दो मीनिंग है इसके। पहला मीनिंग है कॉम्प्लेक्स सिस्टम ऑफ बिलीफ्स, यानी बिलीफ्स का एक कॉम्प्लेक्स सिस्टम जिसको समझना इतना आसान नहीं हो, उसको बोलेंगे एडिफिस। और दूसरा क्या मीनिंग है, building, but it doesn't mean just any building, यानी बिल्डिंग तो है पर कोई रैंडम बिल्डिंग नहीं है, किसी का घर नहीं है। To merit being called an edifice, a building must be important. A small but elegant temple can be an edifice and so can a towering skyscraper. यानी कुछ इंपॉर्टेंट हो, छोटा मंदिर ही हो पर इंपॉर्टेंट हो। इसी तरीके से बहुत बड़ी बिल्डिंग हो, स्काई स्क्रैपर हो, वो भी एडिफिस कहा जा सकता है उसको। यानी कि एडिफिस उसको बोला जाएगा जो इंपॉर्टेंट है बिल्डिंग के कॉन्टेक्स्ट में। क्लियर है? चलिए डिस्कस करते हैं इसको। अब ये देखिए, ये भुज में शांत स्मृति वन, हाँ शांति वन नहीं, स्मृति वन करके एक म्यूजियम है जहाँ पे जो अर्थक्वेक आया था, अर्थक्वेक आया था भुज में, वहाँ पे बहुत सारे लोगों की डेथ हो गई थी, कैजुअलिटीज़ हुई थी, उनकी याद में इस म्यूजियम का निर्माण हुआ है।
हम्म। अब देखने में कितना छोटा सा लग रहा है, बर्ड्स आई व्यू है, पर यहाँ देखिए ये गाड़ियाँ पार्क हो रही हैं, कितनी छोटी छोटी चींटियों जैसी लग रही हैं, यानी कितना बड़ा होगा ये, ह्यूज होगा हाँ शेप में। और इसीलिए एडिफिस आप इसको बोल सकते हैं क्योंकि इंपॉर्टेंट है। हाँ, ऐसे ही ताजमहल इंपॉर्टेंट है, कुतुब मीनार एडिफिस बोल सकते हैं, बुर्ज खलीफा दुबई में उसको भी एडिफिस बोल सकते हैं। पैसेज के कॉन्टेक्स्ट में जो था कॉम्प्लेक्स सेट ऑफ बिलीफ्स, उसके कॉन्टेक्स्ट में हमारे सामने एग्जांपल्स है। Democracy, democracy can be viewed as an edifice of political governance built upon principles of equality, liberty and representation. यानी डेमोक्रेसी का जो ताना बाना है वो ऐसा एडिफिस है जो सिद्धांतों में बना है, किसके, इक्वालिटी के सिद्धांत पर, लिबर्टी आज़ादी के, और रिप्रेजेंटेशन यानी लोग सामने आए और रिप्रेजेंट करें। सो ये इतना आसान नहीं है ना समझना, कोई ऐसी रैंडम बंदा जिसकी बुद्धि का स्तर बहुत छोटा हो वो इसको नहीं समझ पाएगा डेमोक्रेसी का ताना बाना कैसे बुना जाता है। Capitalism, the economic system of capitalism can be seen as an edifice constructed on principles of free markets, private property and individual enterprise. ऐसे ही कैपिटलिज्म के आ, हम कॉन्टेक्स्ट में बात करें तो again complex set of beliefs, उसकी भी यहाँ पे बात हो सकती है as an example of edifice. चलिए अब हमारे सामने चार sentences. The edifice of democracy is built on the principle principles of freedom and equality, बिल्कुल सही है, अभी हमने डिस्कस ही किया। The edifice of his argument was built on solid evidence. उसकी जो आर्ग्यूमेंट पे जो सेट ऑफ बिलीफ्स थे, कॉम्प्लेक्स सेट ऑफ बिलीफ्स थे, वो बिल्ट थे किस पे, सॉलिड एविडेंस पे बिल्ट थे, बिल्कुल सही है। The community's cultural edifice is based on respect and mutual support, ये भी सही है। I couldn't hide any edifice to get back home. अब इस सेंटेंस का कोई मीनिंग निकल के नहीं आ रहा है, कुछ भी कॉन्टेक्स्ट समझ में नहीं आ रहा है और ये एब्सर्ड है, सो इसको हम इनकरेक्ट मार्क कर सकते हैं। चलिए अब हमारे सामने है synonyms structure, establishment. I believe ये दोनों जो सिनोनिम्स हैं ये किसके कॉन्टेक्स्ट में, इसके कॉन्टेक्स्ट में। Antonyms ruin and collapse, again antonyms भी जो हमारा ऊपर नीचे वाला मीनिंग है बिल्डिंग वाला, उसके कॉन्टेक्स्ट में। रून बर्बाद, जो कूड़ा करकट मिट्टी का पड़ा होता है उसका बिल्डिंग का पड़ा होता है, जब वो ढेर हो जाती है, कलेप्स नीचे गिर जाना, मलबा जिसको बोलते हैं उसको, उसको हम एंटोनिम्स के तौर पे कंसीडर कर सकते हैं। Next word is partake. Reference, as we have always visualized ourselves as an integral part of the divine, divine यानी दैवीय, and the divine as something which partakes in us. Okay, visualize यानी आप ऐसे विजुअलाइज करते हैं, दृश्य देखते हैं उसका इमेजिनेशन में, उसको हम बोलेंगे visualize. Okay, meaning when you partake in something you take part in it. बहुत आसान है इसको समझना, पार्टेक में टेक पार्ट छुपा हुआ है। So when you partake in something, partake के बाद प्रीपोजिशन इन आएगी, ध्यान रखिएगा। You take part in it, to participate in और एक्सपीरियंस समथिंग, कुछ एक्सपीरियंस करना, किसी चीज़ में शामिल होना, किसी इवेंट में शामिल होना, किसी एक्टिविटी में पार्टिसिपेट करना, उसको बोलते हैं पार्टेक। एग्जाम्पल, अब ये एक इमेज है, आई बिलीव फ्रेंड्स भी हो सकते हैं, स्ट्रेंजर्स भी हो सकते हैं। People who partake in karaoke really love to sing, यानी बोला जा रहा है जो कराओके में पार्टिसिपेट करते हैं, पार्टेक करते हैं, उनको गाना गाने में, साथ में गाना गाने में भी आनंद आता है या वो पसंद करते हैं। क्लियर है? पार्टेक यानी टेक पार्ट। अब एग्जाम्पल्स हमारे सामने, they were invited to partake in the banquet. Banquet, banquet hall होते हैं जहाँ पे आप शादियों वादियों पार्टियों में जाते हैं और खाना खाते हैं, बैंकेट हॉल। बैंकेट हॉल नहीं होता, बहुत सारे लोग होते हैं बैंकेट हॉल, बैंकेट हॉल जा रहे हैं, बैंकेट नहीं होता, बैंकेट, स्पेलिंग देख लीजिए। She refuse to partake in the gossip spreading around the office. Office के आसपास जो गॉसिपिंग होती रहती है, उसने, उस लड़की ने उसमें पार्टिसिपेट करने से मना कर दिया, बिल्कुल सही है। He like to participate his coffee with a bit of sugar, doesn't make any sense. The students were eager to partake in the new project, बिल्कुल सही है। नए प्रोजेक्ट में शामिल होने के लिए स्टूडेंट्स इच्छुक थे, बिल्कुल सही है। Synonyms, share, engage in, experience, अनुभव करना। एंटोनिम्स, रिफ्रेन, हटना, एब्सटेन, अगेन पीछे हटना, अवॉइड करना, ये सब इसके एंटोनिम्स के तौर पे कंसीडर किए जाएंगे। दैट्स इट बच्चा पार्टी, बेहतरीन वर्ड्स आज हमने डिस्कस किए। अब क्या करना है होमवर्क के लिए, हर एक वर्ड पे अपना एक, अपना खुद का एक सेंटेंस बनाना है और सेंटेंस हर वर्ड के सही कॉन्टेक्स्ट में यूज़ करना है। जब सेंटेंसेस बनाएं, सारे सेंटेंसेस के कॉम्बिनेशन को एक कमेंट के तौर पे, एक सिंगल कमेंट के तौर पे आपको ड्रॉप कर देना है इसी लेक्चर वीडियो, वीडियो लेक्चर के कमेंट्स सेक्शन में। हर एक कमेंट का मैं आंसर करता हूँ, जहाँ मुझे लगता है मुझे करेक्ट करने की ज़रूरत है मैं आपको बताता हूँ, सो दैट आप नुआंसेस यानी कि बारीकियाँ समझ पाएँ, कहाँ पे आप गलती कर रहे हैं और कहाँ पे आप सही कर रहे हैं। पहला काम। दूसरा काम, I am available on Telegram, this is my user name. जिन भी बच्चों ने SmartRead कोर्स, कोर्स को परचेज कर लिया है पर अभी तक वो हमारे प्राइवेट ग्रुप से अगर नहीं ज्वाइन हुए हैं Telegram पे, अभी मुझे अपना पेमेंट का स्क्रीनशॉट इस यूज़र नेम पे शेयर करें, मैं आपसे शेयर करूंगा हमारे प्राइवेट ग्रुप का लिंक एंड आप ग्रुप ज्वाइन करें, because actual discussion, actual mentorship वहीं पर हो रही है। थर्ड, इस पूरे लेक्चर को देखने के बाद आपको क्या करना है, आपको जाना है हमारे SmartRead डैशबोर्ड पे, कोर्स के डैशबोर्ड पे, और अटेम्प्ट करनी है SmartRead drill number 33rd with utmost focus of yours. Attempt करने के बाद आपको रिजल्ट स्क्रीन से पिक करनी है आपकी आरसी स्पीड और आपका आरसी लेवल, दोनों के स्क्रीनशॉट्स लेके ड्रॉप कर देने हैं हमारे Telegram ग्रुप में, so that I can check, I can assess, I can gauge your performance and then I will be able to help you accordingly. मैं विपिन आपसे मिलता हूँ एक नए लेक्चर में कुछ नए वर्ड्स के साथ। Take care.